हलो एवरिवन आज मैं आप लोगों के लिए एक ब्यूटी रिलेटेट टिप्स लेके आई हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं यह एक कॉमपेक्ट पाउडर है लेकिन यह तूट चुकी है ज्यादा तर हमारे साथ ऐसे होता है जब कॉमपेक्ट पाउडर खतम होने को होता है उसका जो लेयर है वो पतली हो जाती है तब कॉमपेक्ट पाउडर टूट जाती है या तो उपर से गिरने से परने से भी यह तूट जाती है तो हम क्या ट्रिक यूज़ करें जिससे हम फिर से इसे पहले जैसा फिक्स कर सकते हैं क्योंकि compact powder है यह loose powder नहीं है तो अगर इस तरह से तूट जाए तो आप यह बेकार हो जाती है हम इसे यूज़ नहीं कर पाते हैं तो इसके लिए एक बहुत इज़ी टिप से आपको यहां पर नॉर्मल पानी या तो आप गुलाब जल भी यूज़ कर सकते हैं यहां पर आप एट करें और इसे अच्छी तरह से mix करें आप देखी सकते हैं यह जो पानी है और यह जो powder है यह mix नहीं हो रही है तो इसे आपको थोड़ा problem होगी mix होने में लेकिन हो जाएगी थोड़ा मेहनत लगेगी अगर आप इसे चम्मस से ना मिला पाए तो आप अपने उंग्लियों के मदद से भी इसे mix कर सकते हैं आप इसमें थोड़ी से तेलकम पाउडर भी add कर सकते हैं इससे जो आपका compact powder का जो quality है वो भी ज देख सकते हैं तो हमने इसे अच्छी तरह से mix कर लिया है अभी हम इसे अच्छी तरह जैसे मतलब एक compact powder रहता है इस तरह से shape दे देंगे और यह जो powder है यह 2-3 घंटे बाद में ही सूखने लगती है तो आप 2-4 घंटे के लिए इसे इसी तरह खुला रखना है तो आपका ज चार घंटे बाद इसका जो result है वो किस तरह से आया है यह पूरी तरह से dry हो चुकी है और हमारा जो compact powder जो खरीटे time जैसे था ठीक वैसे ही लग रहा है किसी किसी का यह सूखने के बाद थोड़ा हलका इसमें दरार रह सकता है क्योंकि आप इसे फैला देते हो ना पानी को mix क आने के बाद तो अगर आपका बहुत कम quantity है तो यह जब सूख जाती है तो थोड़ा सीकूर के सुड़ा दरार रहती है यह कोई बड़ी बात नहीं है आप इसे अराम से यूज़ कर सकते हैं लेकिन अगर आप इसमें loose powder यह तो आपको यह दरार भी नहीं पड़ेगी बहुत अच्छी आप देखी सकते हैं इसका जो रिजल्ट है यह काफी अच्छी आई है बहुत बहतरीन काम किया है यह ट्रिक I hope यह वीडियो आपके लिए helpful होगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो टाटा बाई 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 फ